वडोद्रा के गोतरे मेडिकल तथा एसरी एस्पताल के तमाम तबीबोद्वारा आज काली पट्टी धारन करने के साथ वीरोत आंदुलन का एलान किया गया जहां पिछले 10 सालों से अपने बिन सुल्जी, प्रश्ण और निराकरन के लिए आज एक बार फिर तमाम तबीबोद्वारा दर्दियों पर इसकी असर न पहुँचे इसको ध्यान में रखते हुए सिर्फ काली पट्टी धारन कर ही धरना करते हुए आकरोश विक्ते किया था रज्जी की GME RS कॉलेज में फर्ज अदा करते वैसे प्रध्यापक तबीबोद्वारा गवर्मेंट कॉलेज की तरह तबीबी प्रध्यापकों को भी PF ग्रेज्जूटी, Regulation Promotion, Medical Allowance अथा LTC बथा सहीत के लाब देने चाहिए वैसी मांग के साथ आज सरकार के समक्ष आहिंस तक आंदोलन जारी करते हुए शू भारम किया गया जिसके भागरूप वडोद्राशय के गोतरी तथा GME RS के प्रध्यापकों द्वारा आज काली पटे धरान करने के साथ धर्णा किया गया तो वहीं दल्दियों की आरुग्य सेवा पर इसकी असर ना पहुंचे उसको ध्य जा रहे हैं वैसा ठराओ दिया गया था चे मेने का वक्त दिये जाने के बावजुर सरकार के सताधीशों तथा अधिकार्यों द्वारा अपनी मनमानी भरे बरताव करने के साथ पहली जुन 2021 से नया सुदार किया गया और उसका अमली करण अभी तक नहीं किया जा रहा तो तबीबी शिक्षन और इलाज में तबीबों की बरती कॉंट्राक्ट प्रथा भी रद की जा रही है वैसी तमाम मांगो को ध्यान में रखते हुए अभी तक कोई भी निराकरण नहीं आने के साथ आज 29 नमबर से गोतरी तथा एसरजी अस्पताल में फर्ज अदा करते वैस से तमाम तबीबी प्रध्यापको ध्वारा अपनी परतर मांगो को लेकर सरकार के समक्ष एक बार फिर अहिंसक आंदोलन का एलान किया है जहां आज पहले दिन काली पट्टी धरन करने के साथ अस्पताल के केंपरस में धरना गरते हुए अपनी नाराजगी व्यक्ति की थी अपने वकते होम मिनिस्चर साही बाता डिप्टी सी एम अने सी एम पच्छी यह बदी मांगो पर अधिकारियों एक ऐसा आगड कर्यू नथी तो हजी सोधी बदा कागडियों मज फरेजे तो यह अना पर अमल आयू नथी तो यह अमल मांवे बदी जूनी मांगो आगड़ जे लोगो अल्रेडी मानी गया छे जेमा डिबार्टमेंटल प्रमोशन छे पच्छी उच्चेतर पगार धोरन छे अने प्रविडेंट फंड छे मेडिकल अलाउंस छे ट्रांस्पोर्ट अलाउंस छे तो यह जी एक बे मांगो छे मेना से गाड़ू ने आख ने खुल भी क्यारीी है ने रखोंस अलाउंस अलाउंस लाव ज में ट्री भी ल्कासब और्वी एकज जामस दानलाउ Śriz हैō।